आज हम बनाएँगे तीखी चटपटी हरी मिर्च जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए देख लेते हैं इसको बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल नानी की रसोई Neelam tech में। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर ढेर सारी हरी मिर्चें ले रखी हैं, जिन्हें हमने धुल करके साफ कर लिया है। यह तीखी वाली मिर्चें हैं। हम इन मिर्चों का डंठल हटाकर इन्हें दो-दो टुकड़ों में काट लेंगे। हमने यहाँ पर कुछ मसाले ले रखे हैं। मसालों में हमने यहाँ पर आधी चम्मच से भी कम मंगरेल लिया है, आधी चम्मच से भी कम मेथी दाना, एक चम्मच भर के सौंफ, एक चम्मच भर के खड़ी धनिया, एक चम्मच भर के काली वाली सरसों, 10 से 12 काली मिर्च, 2 से 2.5 चम्मच आमचूर का पाउडर यानी कि खटाई लिया है और हमें चाहिए नमक। हमने यहाँ पर सारी मिर्चों को इस तरीके से दो-दो टुकड़ों में काट करके ले लिया है। अब हम गैस पे रखेंगे पैन या कढ़ाई। हम कढ़ाई में हमने जो मसाले लिए थे उन्हें बारी-बारी से डाल देंगे और इन मसालों को हम धीमी आंच पर बराबर चलाते हुए लाल होने तक भून लेंगे। मसालों को भूनते समय हम गैस का आंच धीमा रखेंगे। आप देख सकते हैं कि मसाले लाल हो चुके हैं। अब हम इन्हें पैन से निकाल करके पीस लेंगे। हमने फिर से गैस पे वही पैन रखा है। अब हम इसमें 2 से 2.5 चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें कटी हुई मिर्च जो हमने रखी है उसे डाल देंगे। हम इन मिर्चों को मीडियम आंच पर बराबर चलाते हुए हल्का सा मुलायम और मिर्चों का हल्का सा कलर बदलने तक इन्हें भून लेंगे। मिर्चों को भूनते हुए लगभग 4 से 5 मिनट हो चुका है और यह मिर्ची भून करके हल्की हल्की मुलायम हो चुकी हैं और इनका कलर भी हल्का सा बदल चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे हमने जो मसाले भून करके पीसे थे उन्हें। साथ ही में हम इसमें डाल देंगे आमचूर का पाउडर यानी कि खटाई और नमक। नमक की मात्रा हम थोड़ी सी अधिक रखेंगे। मसाले डालने के बाद हम इन मसालों को मिर्चों के साथ अच्छी तरीके से बराबर चलाते हुए मिला लेंगे और इन्हें मसालों के साथ हम फिर से 2 मिनट तक धीमी आंच पर भून लेंगे। मिर्चों को भूनते हुए लगभग 2 मिनट हो चुका है। आप देख सकते हैं कि यह जो मसाले हैं मिर्चों में काफ़ी अच्छी तरीके से मिल चुके हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे।
यह तीखी चटपटी हरी मिर्च बनकर के तैयार है, जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आप इस मिर्च को 10 से 12 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। आप इन्हें दाल चावल के साथ खाएँ या फिर रोटी के साथ खाएँ। इनका स्वाद खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। आप लोगों को मेरी यह तीखी चटपटी हरी मिर्च की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। अगर मेरी यह वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। साथ ही में बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आप लोगों तक पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।